हम भक्त प्रहलाद कि तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्णों जी के जो भक्त कहाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम भक्त प्रहलाद कि तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं शिरी हरी विश्मों जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे भी पदा आई तुमने ही लाज बचाई भगतों पे भी पदा आई, तुमने ही लाज बनाई महर्स कस्यप की पतनी को जन्मी तो संता है हिर्णा कस्यप और हिर्णाच रख दी उनके ना महाबली और प्राकर्मी थे दोनों ही भाई करके युथे देवताओं से विजय स्वर्ग पे पाई हिर्णाच ने एक दिन था प्रिथमी को उठा लिया जासा गर की गहराई में उसको छिपा दिया तब विश्णू ने ले लिया वराह रूप आवता अपने दातों बीच दबा कर लाए प्रिथवी बाई फिर उस पापी को भी तो एम लोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्णू जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे विपदाई तुमने ही लाज बचाई भगतों पे विपदाई तुमने ही लाज बचाई बाई के वद से हीडा कश्यप दुखी हुए बद्धला लेने को ब्रह्मा का तप वो करने लगे देखा देवों ने जब हिर्णा कश्यप तप मेली कर्या क्रमण दैतियों पे फिर स्वर्ग लिया था छी देव राज ने फिर तो भगतों ऐसा काम किया हिरणा कश्यप की पत्नी को बंदी बना लिया हिरणा कश्यप की पत्नी उस समय गर्ब से थी नारत मुनिस इंद्रदेव की हो गई भेट तभी इंद्रदेव से नारत जी उसको छुड़वाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विश्णों जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे विपता आई तुमने ही लाज बचाई भगतों पे विपता आई तुमने ही लाज बचाई नारद जी फिर उनको अपने आश्रम ले आए जिरिणा कश्चप की पत्नी को बेटी लिया बनाए बड़े ही सुन्दर बालक का फिर वहाँ पे जन्म हुआ नारद जी ने उसको तो प्रहलाद है नाम दिया नारद जी के वचनों का प्रहलाद पे हुआ असर स्रीहर विष्णों की बगती प्रहलाद रहे है कर करके तब जो हिडा कश्चप लोटे के फिर आए अपनी प्रजा पे उसने फिर बड़े जुल्म ढाए हुए अहम में चूर खुद भगवान बताते है पावन कथा सुनाते है सिरीहर विष्णों जी के जो भक्त कहाते है हम कथा सुनाते है भगतों पे विपदा आई तुमने इलाज बचाई भगतों पे विपदा आई तुमने इलाज बचाई ले प्रहलाद को उनकी माता भी है लोटाई उनको पाकर हिर्णा कश्यप ने भी खुसी मनाई विष्णों भक्त प्रहलाद है जब उनको बोध हुआ हिर्णा कश्यप को प्रहलाद पे बड़ा ही क्रोध हुआ बोले पुत्रे से ना तुम लो सत्रू का आना बत प्रहलाद तो लेकिन जब ते रहे हरिना समझाने पर भी प्रहलाद ने बात नहीं मानी उसका वध करने की फिर हिर्णा कश्यप ने ठाने अपने ही सुत के वध की युक्ती बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरे हरी विश्णू जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पे विपदा आई तुम्रे ही लाज बचाई अपने सैनिकों को दे दिया मारन काते तोन मार सकता उसको जिसके रख्छक हो नरे होगे विफलसेनिकों के सब बाले और तलवा लेकिन भक्त पहलाद को वो नहीं सके है मा अनेक विसेले सरपों से भी उनको डसवाया भक्त पहलाद का लेकिन बाल नबाका वो कर पाया मिलाकिती खाव इस भोजन में उन्हें खिलाया था उचे परवत की चोटी से नीच गिराया था लाख यतन के बाद उसे वो मार न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरीहरी विश्णों जी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतो पे विपदा आई तुमने ही लाज बचाई फिर हिरना कश्यप को आई पहन हो लिकायां मार दो तुम पहलाद को उससे करने लगे फरया क्योंकि हो लिकाने पाई थी ऐसी एक चादर जला नहीं सकती कोई अगनी भयंकर बोले चादर ओड प्रहलाद को गोद में आप बिठाना करके लकड़ियां एक तृत हमको है आग लगाना तुम बच जाओगी अगनी में ये जल जाएगा नामों निसान धरास इश्वर का मिट जाएगा भाई बहन फिर दोनों ही सहमत हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरीहरी विश्नुजी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भक्तों पे विपदा आएं तुम्रे हिलाज बचाएं भक्तों पे विपदा आएं तुम्रे हिलाज बचाएं जैसा कहां हिरिणा कश्यप ने वैसा काम किया ओड के चादर भक्त प्रहलाद को गोद में बिठा लिया जलने लगी थी अकनी भक्तों जिस समधू धू कर सिरी हरी ने ओड़ा दी प्रहलाद को ओचादर बच गय है प्रहलाद होली का जल कर खाक हुई जिस पे करती गर्ब बड़ा उस तन की राख हुई सुनकर हिर्डा कश्यप फिर तो बड़े क्रोध में आएं वक्त प्रहलाद को बंदी बना तरबार में लिया पुलाएं मारक लात जोर से वो खंब गिराते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिरी हरी विसनोजी के जो भक्त कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं भगतों पेबी तुदा आई तुमने ही लाज बचाई भगतों पेबी तुदा आई तुमने ही लाज बचाई बारी गर्जना हुई खंब से आए हर जोपा है वक्त प्रहलाद की रच्छा को ले लिया नर सिंग आउता आधा नर और आधे सिंग कहर ने रूप बनाया रख जंगा पे दुष्ट को फिर तो है पर नोक पठाया भग्तों की रच्छा करने खुद इश्वर आते है होता जन्म सफल ये कथा जो सुनते सुनाते है डियस पाल है करता स्रीहर चर्णों में वंदन सोनोट एक चैनल पे कथा ये चलती है हर दिन फोजी सुरेस से हंस राज रेलहन लिखवाते है पावन कथा सुनाते है सिरीहरी विश्णों जी के जो भक्त कहाते है हम कथा सुनाते है भग्तों पे दिपदा आई तुमने ही लाज बचाई भग्तों पे दिपदा आई तुमने ही लाज बचाई